हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास 10th की साइंस का chapter number 13, magnetic effect of electric current, विद्युतीय धारा के चुंबकीय प्रभाव। तो देखिए, सबसे पहले चुंबक के बारे में बताया गया है कि मैग्नेट क्या है, जो लो और लो युक्त चीज़ें, ठीक है, जो चीज़ें आयरन और आयरन से बनी होती है उन चीज़ों को अपनी तरफ आकर्षित करता है, वो होता है चुंबक, मेटल। मेटल्स की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? प्रत्येक चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, मतलब every magnet has two poles, जिसे नाम दिया जाता है नॉर्थ पोल और साउथ पोल। ठीक है, जो नॉर्थ पोल और नॉर्थ पोल होते हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे से दूर जाते हैं, मतलब रिपेल करते हैं एक दूसरे को। और जो नॉर्थ और साउथ मतलब असमान जब ध्रुव होते हैं वो एक दूसरे को आकर्षित, यानी कि एक दूसरे के पास में आते हैं। ठीक है, तो सेम अगर पोल हैं तो वो रिपेल ईच अदर और डिफरेंट है, unlike poles attract each other. स्वतंत्र रूप से लटकाई हुई चुंबक, मतलब कोई भी चुंबक अगर हम स्वतंत्र रूप से लटका दें तो वो जो है उत्तर दक्षिण दिशा में रुकती है। उत्तरी ध्रुव जो है ये उत्तर दिशा को की ओर संकेत करता है और दक्षिणी नॉर्थ पोल जो है टुवर्ड्स नॉर्थ डायरेक्शन, उत्तर दिशा की ओर संकेत करता है। आगे विद्युत धारा के जो है चुंबकीय प्रभाव दिए गए हैं, magnetic effect of electric current. तो क्या क्या होते हैं देखिए, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट, घरेलू विद्युत परिपथ, सुरक्षा युक्ति है, सेफ्टी मेजर, फ्यूज वायर और भूसंपर्क अर्थ, चुंबक और उसके गुण, चुंबकीय और क्षेत्र रेखाएं और उसके गुण, दक्षिण हस्तांगुष्ठ नियम, प्रीनालिका विद्युत चुंबक, फ्लेमिंग वाम हस्त नियम और फ्लेमिंग दक्षिण हस्त नियम। तो यही जो है हम सारे इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव में सबसे पहले जैसे यहाँ पर दिया गया है चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताया गया है। तो चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबक के बल का संसूचन किया जाता है वो क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो the area around a magnetic in which its magnetic force can be experience, जहां तक मैग्नेटिक फोर्स को हम एक्सपीरियंस कर सकते हैं वो होता है उसका चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो होती है टेस्ला। मैग्नेटिक फील्ड में जो है दोनों ही चीजें होती है, परिमाण भी और राशि भी। तो ये कैसी क्वांटिटी हो जाएगी, वेक्टर क्वांटिटी, जिसमें परिमाण और राशि दोनों होते हैं, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। चुंबकीय क्षेत्र को दिक् सूचक की सहायता से समझाया जा सकता है। दिक् सूचक क्या है, मैग्नेटिक कंपास, इसकी उससे हम इसको समझा सकते हैं। दिक् सूचक की सुई स्वतंत्र लटकी हुई एक छड़ चुंबक होती है।
ठीक, आगे है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण दिए गए, कैरेक्टरिस्टिक क्या हैं। क्षेत्रीय रेखाएं उत्तरी ध्रुव से प्रकट होती तथा दक्षिणी ध्रुव पर विलीन हो जाती हैं। क्षेत्र रेखाएं बंद वक्र होती है, जो फील्ड लाइंस होती हैं वो अराइज होती हैं नॉर्थ पोल से into south pole of the magnet. ठीक है, field lines are closed curve. प्रबल चुंबकीय क्षेत्र में रेखाएं अपेक्षाकृत अधिक निकट होती हैं। स्ट्रॉन्गर जो मैग्नेटिक फील्ड होता है उसमें फील्ड लाइंस क्लोजर होती हैं। दो रेखाएं कहीं भी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती, क्योंकि यदि वे प्रतिच्छेद करती तो इसका अर्थ है कि एक बिंदु पर दो दिशाएं जो संभव नहीं है। चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता को क्षेत्र रेखाओं की निकटता की कोटि द्वारा दर्शाया जाता है, डिग्री ऑफ क्लोजनेस के द्वारा। ठीक, आगे देखिए नेक्स्ट जो दिया है वो दिया है छड़ चुंबक का चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, magnetic field of a bar magnet. तो ये देखिए हैंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड वह पहला व्यक्ति था जिसने पता लगाया कि विद्युत धारा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। मतलब HC Oersted ऐसे पहले पर्सन थे जिसने ये पता लगाया कि जो Electric Current है वो क्या है, एक मैग्नेटिक फील्ड है, चुंबकीय क्षेत्र है। अगला है दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम, means right hand thumb rule. ये क्या है देखिए, कल्पना कीजिए कि आप अपने दाहिने हाथ में विद्युत धारावाही चालक को इस प्रकार पकड़े हुए कि आपका अंगूठा विद्युत धारा की ओर संकेत करता है। तो मतलब जो ये नीचे वाली चीज है, अंगूठा हमने इस तरीके से पकड़ा है कि ये क्या कर रहा है, बता रहा है हमें करंट, विद्युत धारा बता रहा है। और ये जो उंगलियां हैं, फिंगर्स हैं, ये क्या बता रही हैं, चुंबकीय क्षेत्र, मैग्नेटिक फील्ड बता रही हैं। ठीक है, तो ये था right hand thumb rule. Okay, अगला है सीधे चालक से विद्युत धारा प्रवाहित होने के कारण चुंबकीय क्षेत्र, magnetic field due to current through a straight conductor. चुंबकीय क्षेत्र चालक के हर बिंदु पर संकेंद्री वृत्तों द्वारा, ये तो इस तरीके से दिखाया गया, स्ट्रेट कंडक्टर में हो तो ये नीचे रहा, इस तरीके से हो तो चुंबकीय क्षेत्र चालक के हर बिंदु पर संकेंद्री वृत्तों द्वारा दर्शाया जा सकता है, लाइक this. ठीक है, represented by concentric circle at every point on conductor. चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ये या तो राइट हैंड थंब रूल द्वारा दी जा सकती है या कंपास के द्वारा दी जा सकती है। डायरेक्शन, सर्कल्स जो होते हैं वो नियर होते हैं कंडक्टर के। मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है स्ट्रेंथ ऑफ करंट के। ठीक है, और ये 1 बाय चालक से दूरी, 1 by distance from conductor. Okay, आगे है अगर विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश के कारण, अगर मैग्नेटिक फील्ड जो होता है ये करंट जो जाता है वो थ्रू ए सर्कुलर लूप में जाए तो क्या होता है। तो देखिए क्या, चुंबकीय क्षेत्र प्रत्येक बिंदु पर संकेंद्री वृत्तों द्वारा दर्शाया जा सकता है, मतलब can be represented by concentric circles at every circle. जैसे ये तार था, जब हम इस तार से दूर होते जाएंगे तो ये वृत्त जो है वो क्या होते जाएंगे, बड़े होते जाएंगे।
ठीक। विद्युत धारावाही तार के प्रत्येक बिंदु से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं पास के केंद्र पर सरल रेखा जैसा प्रतीत होने लगता है। The direction of magnetic field inside the loop is same. जो डायरेक्शन होती है इनसाइड the loop वो क्या होती है, सेम होती है। ठीक है, ओके। नेक्स्ट है विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश के चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कारक, जो सर्कुलर लूप में जो अफेक्ट करते हैं वो सर्कुलर करंट को। चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल चालक, ओके, चुंबकीय क्षेत्र चालक में से प्रभावित होने वाली धारा 1 बाई चालक से दूरी जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। चुंबकीय क्षेत्र कुंडली के फेरों की संख्या, मैग्नेटिक फील्ड जो होते हैं directly proportional number of turns in the coil. चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है, संयोजित होता है, एडिटिव इन नेचर। प्रत्येक फेरे का चुंबकीय क्षेत्र दूसरे फेरे के चुंबकीय क्षेत्र में संयोजित होता है क्योंकि विद्युत धारा की दिशा हर वर्ताकार फेरे में समान होती है। आगे सोलेनॉइड प्रीनालिका के बारे में बताया गया है। ये क्या है, पास पास लिपटे विद्युत रोधी तांबे के तार की बेलन की आकृति की अनेक फेरों वाली कुंडली को क्या कहते हैं, प्रीनालिका यानी कि सोलेनॉइड कहा जाता है। जो इस तरीके से तार जो लिपटे होते हैं आसपास उन्हें। प्रीनालिका का चुंबकीय क्षेत्र छड़ चुंबक के जैसा होता है। जो मैग्नेटिक फील्ड होता है सोलेनॉइड का वो सिमिलर होता है बार मैग्नेट की तरह। प्रीनालिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान है तथा समानांतर रेखाओं के द्वारा ये दर्शाया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा देखिए, अगर डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इसमें तो जो आउटसाइड the solenoid होती है वो होती है नॉर्थ टू साउथ और इनसाइड the solenoid होती है साउथ टू नॉर्थ। ठीक है, तो ये पूछ सकते हैं direction of magnetic field in outside the solenoid या इनसाइड the solenoid. प्रीनालिका का उपयोग जो है किसी चुंबकीय पदार्थ जैसे नरम लोहे को चुंबक बनाने में किया जाता है। आगे विद्युत चुंबक और स्थायी चुंबक के बारे में बताया गया है, इलेक्ट्रोमैग्नेट और परमानेंट मैग्नेट। तो यह अस्थायी चुंबक होता है, अतः आसानी से चुंबकत्व समाप्त हो सकता है। स्थायी में क्या होता है, आसानी से चुंबकत्व समाप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि परमानेंट चुंबक होता है तो आसानी से समाप्त नहीं हो सकता है। इसकी शक्ति जो है बदली जा सकती है, इसकी शक्ति निश्चित होती है। इसमें ध्रुवीयता जो होती है, पोलैरिटी, वो भी रिवर्स्ड हो सकती है, इसमें can not be. और प्राय अधिक शक्तिशाली होते हैं, स्ट्रॉन्ग मैग्नेट होते हैं और ये वीक मैग्नेट होते हैं स्थायी चुंबक। ठीक, अगला है चुंबकीय क्षेत्र में किसी विद्युत धारावाही चालक पर बल, means force on a current carrying conductor in a magnetic field. Andre Marie Ampere ने प्रस्तुत किया कि चुंबक भी किसी विद्युत धारावाही चालक पर परिमाण में समान परंतु दिशा में विपरीत बल आरोपित करती है। चालक में विस्थापन उस समय अधिकतम होता है जब विद्युत धारा की दिशा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत होती है, और विद्युत धारा की जब दिशा बदलती है तो बल की दिशा भी क्या होती है, बदल जाती है।
ठीक है, आगे है फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल। तो सबसे पहले तो ये पूछ सकते हैं लेफ्ट हैंड रूल किसने दिया, तो फ्लेमिंग का वाम बाया हस्त नियम। तो अपने इसके अकॉर्डिंग क्या था, देखिए लेफ्ट हैंड रूल क्या कहते हैं, अपने हाथ की तर्जनी, मध्यमा तथा अंगूठे को इस प्रकार फैलाइए कि ये तीनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत हो। ठीक है, अंगूठा, तर्जनी और मध्यमा, इस तरीके से। तर्जनी मीन्स फोर फिंगर जो होती है, यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा की ओर और मध्यमा मीन्स मिडल फिंगर चालक में प्रवाहित धारा की ओर दिशा, तो अंगूठा चालक की गति यानी दिशा या बल की ओर संकेत करेगा। तो देखिए जो अंगूठा था ये बल की ओर संकेत करेगा इसमें। तो ये पूछ सकते हैं ना कि लेफ्ट हैंड रूल में अंगूठा किस तरफ इशारा करता है, या फिर जो हमारी फोर फिंगर होती है तर्जनी, वो किस क्या दिखाती है। तो तर्जनी जो होती है वो चुंबकीय क्षेत्र दिखाती है, अंगूठा बल दिखाता है, और जो विद्युत धारा है ये मिडल फिंगर मध्यमा जो है वो संकेत करती है। ठीक, चलिए आगे देखिए, आगे बताया गया विद्युत मोटर क्या है, इलेक्ट्रिक मोटर। विद्युत मोटर एक ऐसी घूर्णन युक्ति है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करती है। तो an electric motor is a device which convert electrical energy into mechanical energy, पूछा जा सकता है ये। विद्युत मोटर का उपयोग विद्युत पंखों, रेफ्रिजरेटर, वॉशिंग मशीन, विद्युत मिश्रकों, MP3 sorry विद्युत मिक्सर जो होते हैं ना उनमें मिक्सर ग्राइंडर और MP3 player आदि में इनका यूज किया जाता है इलेक्ट्रिक मोटर का। सिद्धांत क्या है देखिए, प्रिंसिपल ऑफ मोटर। विद्युत मोटर विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग करती है। जो विद्युत मोटर होती है वो किसका यूज करती है, मैग्नेटिक इफेक्ट का यूज करती है, magnetic effect of electric current. जब किसी धारावाही आयताकार कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो कुंडली पर एक ही बल होता है जिसके कारण कुंडली और धुरी का निरंतर घूर्णन होता रहता है, जिससे मोटर को दी गई विद्युत ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। ठीक है, तो एक मोटर क्या क्या चीजें होती हैं, कंस्ट्रक्शन कैसे होती है, तो देखिए सबसे पहले इसमें जो दिया गया है वो दिया गया है आर्मेचर। ठीक है, आर्मेचर कॉइल। ये क्या है, विद्युत मोटर में एक विद्युत रोधी तार की एक आयताकार कुंडली ABCD जो कि एक नरम लोहे के कोड पर लपेटी जाती है, उसे क्या कहा जाता है, आर्मेचर कहते हैं। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप दिख रहे हैं ABCD, ये क्या है, आर्मेचर कॉइल है। ठीक है, आगे है प्रबल चुंबक मीन्स स्ट्रॉन्ग फील्ड मैग्नेट। प्रबल चुंबक क्या है, यह कुंडली किसी प्रबल चुंबकीय क्षेत्र के दो ध्रुवों के बीच इस प्रकार रखी जाती है कि इसकी भुजाएं AB तथा CD चुंबकीय क्षेत्रों की दिशा के लंबवत रहें। ठीक है, तो ये है स्ट्रॉन्ग फील्ड मैग्नेट। आगे दिया गया है विभक्त विलय या दिक् परिवर्ती, यानी कि स्प्लिट रिंग टाइप कम्यूटेटर। कुंडली के दो रेत धातु की बनी विभक्त वलय को दो अर्ध भागों पी तथा क्यू से संयोजित करते हैं। देखिए ये रहे स्प्लिट रिंग टाइप, ये जो रिंग दिखाई दे रहा है इसकी बात हो रही है। इस युक्ति द्वारा कुंडली में प्रवाहित विद्युत धारा की दिशा को बदला जा सकता है। ठीक है, आगे है ब्रश। तो दो स्थिर चालक ब्रश X तथा Y विभक्त विलय P तथा Q से हमेशा स्पर्श में रहते हैं, यानी कि X और Y जो है हमेशा क्या रहते हैं, P और Q के हमेशा साथ में रहती हैं। ठीक है, जो एक कॉयल थी उसके साथ। ब्रश हमेशा विभक्त वलय तथा बैटरी को जोड़कर रखती है। नेक्स्ट है बैटरी। बैटरी दो ब्रशों X और Y के बीच संयोजित होती है। बैटरी यहाँ पर होती है। विद्युत धारा बैटरी से चलकर ब्रश X से होते हुए कुंडली ABCD में प्रवेश करती है तथा ब्रश Y से होते हुए बैटरी के दूसरे टर्मिनल पर वापस आ जाती है। ठीक है, तो ये होता है इसमें। कार्यविधि दी गई आगे, वर्किंग कैसे करती है। जब कुंडली ABCD, जो ऊपर ये कुंडली है ABCD, जब इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है, कुंडली की दोनों भुजा AB और CD पर चुंबकीय बल होता है। ठीक है, फ्लेमिंग वाम हस्त नियम के अनुसार कुंडली को, मतलब जब उस पर हम अप्लाई करते हैं फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल, तो AB भुजा बल उसे अधोमुखी की ओर धकेलता है और CD भुजा ऊपरीमुखी धकेलता है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, जो फोर्स एक्ट करता है AB वो पुश करता है डाउनवर्ड, और जो CD होता है वो अपवर्ड डायरेक्शन में पुश करता है। ठीक है, दोनों भुजाओं पर बल बराबर और विपरीत दिशा में लगते हैं, जिससे कुंडली अक्ष पर वामाव्रत घूर्णन करती है। तो both these forces are equal and opposite. ठीक है, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये घूमती है। आधे घूर्णन में क्यू का संपर्क ब्रश एक्स से होता है तो पी का संपर्क वाई से होता है। तो कुंडली में विद्युत धारा उत्क्रमित होकर पथ DCBA के अनुदिश प्रवाहित होती है। प्रत्येक आधे घूर्णन के पश्चात विद्युत धारा के उत्क्रमित होने का क्रम दोहराता रहता है, जिसके फलस्वरूप कुंडली तथा दूरी का निरंतर घूर्णन होता रहता है। ओके, आगे व्यावसायिक मोटरों, मोटर की शक्ति में वृद्धि के उपाय। तो स्थायी चुंबक के स्थान पर विद्युत चुंबक प्रयोग किए जाते हैं। विद्युत धारावाही कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होती है। कुंडली नरम लोह रोड पर लपेटी जाती है। नरम लोह रोड जिस पर कुंडली लपेटी जाती है तथा कुंडली दोनों को मिलाकर क्या कहते हैं, आर्मीचर कहते हैं। ओके, मानव शरीर के हृदय व मस्तिष्क में महत्वपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र होता है। तो MRI दिया गया है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। चुंबकीय अनुनाद प्रतिबिंबन का प्रयोग करके शरीर के भीतरी अंगों के प्रतिबिंब प्राप्त किए जा सकते हैं। तो गैल्वेनोमीटर दी गई इसमें। गैल्वेनोमीटर एक ऐसी युक्ति जो परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति संसूचित करता है या धारा की दिशा को भी संसूचित करती है। इसके अलावा विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जब किसी चालक को परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो चालक में विद्युत धारा प्रेरित होती है। यह धारा प्रेरित विद्युत धारा कहलाती है तथा परिघटना वैद्युत चुंबकीय प्रेरणा कहलाती है। ठीक है, आगे देखिए, आगे है फ्लेमिंग दक्षिण दायां हस्त नियम, मतलब राइट हैंड रूल फ्लेमिंग का। अपने दाहिने हाथ की तर्जनी, मध्यमा तथा अंगूठे को इस प्रकार फैलाई कि तीनों एक दूसरे के लंबवत हों। यदि तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा, ठीक है, ये क्या कह रहा है, तर्जनी जो फोर फिंगर होती है हमारी, वो दिखा रही है चुंबकीय क्षेत्र, और अंगूठा चालक की दिशा, चालक की गति की ओर और संकेत करता है, तो मध्यमा चालक में प्रेरित विद्युत धारा की दिशा को दर्शाती है। ठीक है, यह नियम जनित्र की कार्य प्रणाली का सिद्धांत है। ऊपर वाला हमने इलेक्ट्रिक उसका पढ़ा था, मोटर का, और ये जो होता है जो जनरेटर होता है वो किस पर बेस्ड होता है, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल पर। तो ये उसका काम होता है। प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने के भी काम आता है। तो आगे दिया है इलेक्ट्रिक जनरेटर, विद्युत जनित्र। विद्युत जनित्र द्वारा विद्युत ऊर्जा या विद्युत धारा का निर्माण किया जाता है। विद्युत जनित्र में यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। विद्युत जनित्र का सिद्धांत क्या है? विद्युत जनित्र में यांत्रिक ऊर्जा का उपयोग चुंबकीय क्षेत्र में रखे किसी चालक को घूर्णी गति प्रदान करने में किया जाता है, जिसके फलस्वरूप विद्युत धारा उत्पन्न होती है। विद्युत जनित्र विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। आयताकार कुंडली ABCD को स्थायी चुंबकत्व क्षेत्र में घूर्णन कराए जाने पर जब कुंडली की गति की दिशा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत होती है, तब कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है। ओके, तो इसमें जो इंपॉर्टेंट है ये यही है कि इलेक्ट्रिक जनरेटर जो होता है ये Fleming left hand rule, sorry Fleming right hand rule पर, और जो इलेक्ट्रिक मोटर है वो किस पर बेस्ड होती है, लेफ्ट हैंड रूल पर। ठीक, तो ये दो यहाँ से इंपॉर्टेंट बनते हैं क्वेश्चन। ठीक है, तो ये था चैप्टर नंबर 13। इसके बाद जो है 3 चैप्टर्स और रहते हैं, 14, 15 और 16। तो उसके बाद जो है हमारी साइंस जो है कंप्लीट हो जाएगी 10th class की। ओके, चलिए, thank you so much.